हेलो एवरीवन, कैसे हो सब? I hope you all are doing good. Covid 19 ऐसा लग रहा है एक corona virus के सिवा दुनिया में कुछ और चल ही नहीं रहा है। वेव वन खत्म हुआ, वेव टू चल रहा है, वेव थ्री आने का भी डर है। बहुत सारे रिसर्च के बाद vaccine भी मिल रहा है, बट हम सब एक कंफ्यूजन में हैं, ये vaccine को ट्रस्ट की कैसे करें, vaccine लेना है या नहीं लेना है, vaccine लेने के बाद भी इतना केसेस कैसे बढ़ रहा है। वेल, आज इसके बारे में कुछ बात करते हैं। सबसे पहले कुछ गलत फहमियाँ हैं, उनको क्लियर करते हैं। फर्स्ट मिथ ये है, हम ये सोच रहे हैं Covid 19 vaccine अनसेफ है क्योंकि ये बहुत जल्दी डेवलप्ड है, मतलब बहुत जल्दी इसको फाइंड आउट किया है। आप में भी बहुत लोगों को ये लगता होगा ना, बट मैं एक बात बताती हूँ, पहले का बात कुछ और था, पर अब मेडिकल फील्ड बहुत आगे निकल चुका है। हाँ, vaccine इतना कम समय में मिलना इजी टास्क नहीं था, बट जैसे दूसरे vaccine में फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन होता है, वैसा ही बहुत सारे टेस्ट के बाद, हर steps and safety measure follow करने के बाद, कोई भी स्टेप्स मिस किए बिना vaccine मिला है, vaccine बन चुका है, which are very safe and effective. Actually, instead of doubting, we need to be thankful. Second myth, the COVID-19 vaccine will alter DNA, which is absolutely wrong. COVID-19 vaccine हमारा बॉडी में इम्यूनिटी बढ़ाता है बाय क्रिएटिंग एंटीबॉडीज। ये फ्यूचर इन्फेक्शन से हमें प्रोटेक्ट करने के लिए बना हुआ है। मेनली ये हमारा न्यूक्लियर ऑफ द सेल को एंटर ही नहीं करता है जिधर हमारा डीएनए है। So this is completely a myth that it alter DNA. You can go for it. You can take the COVID-19 vaccine. COVID-19 vaccine causes infertility in women. पता नहीं ये सब सोच आते ही कैसे है, ये बिल्कुल गलत सोच है।
एक्चुअली एक्सपर्ट इसके ऊपर भी रिसर्च किए हैं, vaccine आपका फर्टिलिटी को बिल्कुल इफेक्ट नहीं करता है। ओके, पर अगर आप नेचुरली कंसीव होना चाहते हो दैट्स वेल एंड गुड, पर आपको कुछ प्रॉब्लम हो के आप आईवीएफ के थ्रू या कुछ और ट्रीटमेंट ले रहे हो, फिलहाल के लिए बेटर है आप पहले vaccine ले लो, so that you will be safe, after that you plan for that, है ना। क्योंकि हम लोग सेफ रहेंगे तो अपना फ्यूचर भी सेफ रहेगा, अपने बच्चे भी सेफ रहेंगे। इसलिए अगर आपको ऑलरेडी covid हुआ है तो Covid Vaccine नहीं लेना है, क्योंकि आपके बॉडी में ऑलरेडी नेचुरल रेमेडीज बन चुका है, ऐसा बहुत लोगों को लगता है। नहीं, आपको covid होके क्योर होने के बाद भी जो नेचुरल इम्यूनिटी बिल्ड होता है आपके बॉडी में, वो कितने दिन तक रहता है, या वो किसी किसी को कम होता है, किसी किसी को ज़्यादा होता है, सब में इक्वल अमाउंट में नहीं होता है। तो ये बिल्कुल श्योर नहीं हुआ है कि आपको vaccine नहीं लेना है। ओके, इवन दो आपको covid होके आप ट्रीटमेंट लेके आप क्योर हो चुके हो, आपका फ्यूचर सेफ्टी के लिए आपको vaccine लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, क्योंकि नेचुरल इम्यूनिटी सिस्टम जो होता है it depends on individual. Okay, तो जब आप vaccine लेंगे इट इज़ श्योर दैट आपका बॉडी में इम्यूनिटी सिस्टम अच्छे से बिल्ड हुआ है, एंटीबॉडीज़ अच्छे से बिल्ड हुआ है। ओके, हाँ, बहुत लोगों को ये भी लगता है Covid Vaccine लेने से ही covid हुआ है, covid हो रहा है। ओके, क्योंकि ऐसा भी हुआ है जो Covid Vaccine लेने के बाद बहुत लोगों को covid पॉजिटिव बताया गया है, दिखाया गया है। बट द थिंग इज ऐसा बिल्कुल नहीं है। ओके, क्योंकि इसमें किधर भी Covid Vaccine में किधर भी ये नहीं बोला गया है कि आपको vaccine लेने के बाद covid बिल्कुल नहीं आएगा, है ना, किधर भी ये नहीं बताया है। बस Covid 19 Vaccine आपको covid के अगेंस्ट फाइट करने का इम्यूनिटी देता है। इवन दो अगर आपको पॉजिटिव बताया, आपका बॉडी को कुछ हार्म किए बिना आपको उससे बाहर आने के लिए Covid Vaccine लेना ज़रूरी है। ये चीज़ का मैं जब सोची कि ये बात सबके दिमाग में चल रहा था या बहुत सारे लोग बोल रहे थे, थोड़ा कंफ्यूज्ड हो गई थी। बट जब vaccine सेंटर में या vaccine रजिस्ट्रेशन का जगह में लोगों को देखी, मैं खुद परेशान हो गई। ठीक से मास्क नहीं पहनते हैं, सोशल डिस्टेंस तो बिल्कुल नहीं है, बस vaccine ले लिए और जब एक दो दिन के बाद covid पॉजिटिव आया तो blame to the vaccine. And ये गलत फहमी से बिल्कुल भी मत रहो कि चलो आप vaccine ले लिए, पहले डोसेज हो गया है, अब क्यों डरे, घूमो फिरो, मास्क भी नहीं पहनो, सोशल डिस्टेंस भी भूल जाओ, ऐसा बिल्कुल नहीं है।
Vaccine आपका इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए है, आपको नुकसान होने से बचाएगा ज़रूर, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपको केयरलेस बिहेव करना है। सेकेंड डोसेज के बाद भी virus आपको अटैक कर सकता है, but you will be least affected. जैसे आप कितना भी परफेक्ट ड्राइवर हो, आप रूल्स फॉलो नहीं करेंगे आ, या कुछ आ, आ, कुछ गलत तरीके से आप गाड़ी चले चलाएंगे या ओवर कॉन्फिडेंस में गाड़ी चलाएंगे, आपके साथ कुछ कुछ गलत भी हो सकता है ना। वैसा ही you need to be careful that even after the dosage, like even after the both the dosage of vaccination, you need to be very careful. आपको मास्क पहनना है, आपको हाइजीन रहना है, सोशल डिस्टेंस मेंटेन करना है, it is needed. अब vaccine लेने से पहले और लेने के बाद क्या-क्या सेफ्टी रखना है, vaccine किसको नहीं लेना है, इसके बारे में थोड़ा बात करते हैं। जब आपको covid Vaccine लेना है, थोड़े दिन पहले से ही आपका रूटीन सही रखो, जैसे हेल्दी डाइट फॉलो करो, अपना बॉडी को हाइड्रेट रखो, क्योंकि अभी गर्मी का भी सीज़न है एंड हमारा बॉडी को हाइड्रेट रखना बहुत ज़रूरी है। एंड अच्छे से नींद लो, अच्छे से सो। सो, जैसे अभी देखो, हम लोग कभी बच्चों का vaccine दिलाते हैं ना, अगर उनको थोड़ा सा भी कोल्ड कफ या थोड़ा सा भी फीवर रहता है ना, तो डॉक्टर लोग मना कर देते हैं कि उनको रेगुलर vaccine अभी नहीं देना है, they need to be healthy to take the vaccine. क्योंकि जब आपको ऑलरेडी बीमार हो, उस केसेस में आपको कुछ साइड इफेक्ट होने का चांसेस बहुत ज़्यादा रहता है, है ना। इसलिए आपका हेल्थ को नहीं बिगाड़ना है आपको। आप अच्छे से रेस्ट लेके, अच्छे से हेल्दी रह के जब vaccine लेंगे ना, उसका असर भी आपके ऊपर बहुत अच्छा होगा। हाँ, कुछ लोगों को vaccine के बाद माइनर साइड इफेक्ट जैसे fever, headache, body pain, tiredness रहता है, बट ये साइड इफेक्ट्स 24 आवर्स से 7 डेज के अंदर क्योर हो जाता है। अगर नहीं हुआ तो you need to consult the doctor. Panic मत हो जाओ, just consult your doctor, they will give you the proper medication और what is needed. बहुत लोग जैसे बीपी, डायबिटिक या कुछ और हेल्थ इश्यू का मेडिकेशन लेते हो, तो vaccine लेने से पहले आप एक बार डॉक्टर को ज़रूर मिलो, डॉक्टर से कंसल्ट करके आपका जो भी डाउट्स है क्लियर कर दो, उसके बाद आप vaccine लो। आप vaccine ले सकते हो, बट मन में कुछ कंफ्यूजन रख के मत लो, क्योंकि हम लोग कुछ करते हैं ना, अगर कंफ्यूजन रहा ना, सब सही चल रहा तो भी गलत ही दिखता है। इसलिए मेक श्योर कि आप कुछ कंफ्यूजन मत रखो, श्योर हो जाओ कि हाँ मुझे vaccine लेना है, that is safe, I am safe, ऐसा सोच के आप डॉक्टर्स को कंसल्ट करके आपका जो भी थॉट्स है उसको क्लियर करके आप vaccine ले सकते हो।
आपको vaccine के बाद कौन सा भी एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिसिन्स या ड्रिंक्स या स्मोकिंग या non steroidal anti inflammatory drugs avoid करना है। ओके, वो कितने दिन तक अवॉइड करना है वो सब आप अपना डॉक्टर से पूछ लो। ओके, वैसा भी इसको अवॉइड करना for life time is very good, तो आप बेटर है कि consult the doctor so that you will be safe. And कुछ लोग ये भी सोचते हैं कि अगर vaccine लेने के बाद कुछ साइड इफेक्ट नहीं हुआ तो vaccine काम नहीं कर रहा है। ये भी गलत है। सबको तकलीफ नहीं होता है, किसी किसी को ज़्यादा तकलीफ होता है, किसी किसी को कम तकलीफ होता है, किसी किसी को कुछ भी तकलीफ नहीं होता है। दैट्स एब्सोल्युटली फाइन। आपका व-, जो vaccine है आप सब पे असर कर रहा है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। ये ज़रूरी नहीं है कि हाँ vaccine लेने के बाद अगर फीवर आया या कुछ तकलीफ हुआ तब भी vaccine असर कर रहा है। It's not like that. Okay, it depends on individual, individual immunity. Well, अभी जैसा 18 प्लस का vaccine आ ही चुका है, बहुत सारे लोगों को ये भी कन्फ्यूजन है कि, और बहुत बार ये सब सोशल मीडिया पे भी चल रहा था कि हाँ पीरियड्स के टाइम पे बिल्कुल vaccine नहीं लेना है। नो, किधर भी ये मेंशन नहीं किया गया है। ओके, अगर आप कंफ्यूज्ड हो, देखो periods is a natural process जो हर मंथ होता है। ओके, आपको इसके लिए vaccine को आगे करने का या उसके आगे टाइम या पीछे टाइम पे vaccine नहीं लेना है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। फिर भी अगर आपको मंथली कुछ तकलीफ होता है या आप कुछ डर है आप में कि ये लेने से मेरे को और तकलीफ होगा, तो बेटर है आप एक बार आपका जो, अ, डॉक्टर है उनको कंसल्ट करो, एक बार कंफर्म करो क्या मैं इस टाइम पे भी ले सकती हूँ, क्योंकि बहुत सारे डॉक्टर्स ये क्लियरली बताई, बता चुके हैं कि हाँ पीरियड्स के टाइम पे vaccine लेना बिल्कुल सेफ है। Okay, but at if you have confusion better clear it with your doctor. हाँ, अगर आप प्रेग्नेंट हो या ब्रेस्ट फीडिंग मॉम हो तो आपको vaccine अभी नहीं लेना है, क्योंकि फ़िलहाल के लिए अनाउंस कर चुके हैं कि हाँ for breast feeding mom and pregnant ladies it is like not about to give, like इसको लेना नहीं है। क्यों वो सब रीज़न मुझे भी नहीं पता है, बट बेटर है कि आ, पर कुछ जगह में ऐसा भी है vaccine ले चुके हैं, not in India, some other countries, जब प्रेग्नेंट होने के बाद भी vaccine दिया गया है। बट यू मेक श्योर, अगर आपको लेना है इट्स योर कॉल, आपको लेना है you need to consult the doctor, talk to them, then take it. Okay, if they say no please don't take it, but be safe, क्योंकि प्रेग्नेंट लेडीज़ में एंड जो ब्रेस्ट फीडिंग मॉम्स है उनमें जल्दी से इन्फेक्शन बढ़ने का चांसेस रहता है, जल्दी virus अटैक होने का चांसेस रहता है। तो बेटर है कि आप बहुत ज़्यादा सेफ रहो, एक्स्ट्रा सेफ रहो, सो दैट आपको vaccine अभी फ़िलहाल के लिए नहीं लेने से भी आप थोड़ा बहुत मैनेज कर पाए।
अगर आपको covid Vaccine के फर्स्ट डोसेज के बाद covid होता है तो क्या करना है, है ना? अब Covid Vaccine का फर्स्ट डोसेज तो हो गया, फिर भी उसके बाद covid पॉजिटिव आया तो बिल्कुल डरने का ज़रूरत नहीं है। आपको ये करना है कि covid नेगेटिव आने तक वेट करो। जैसा 14 डेज़ तक आपको क्वारंटाइन में भी रहना रहता है, जो भी रहता है उतना वेट करो। उसके बाद और एक बार टेस्ट कराओ। टेस्ट के बाद जब नेगेटिव रिजल्ट आता है उसके बाद सेकेंड डोसेज ले लो। ओके, उसमें डरने की कोई बात नहीं है। ये दोनों डोसेज के बीच में भी covid आपको आ सकता है, but it won't affect you that much कि जैसा पहले इफेक्ट होता था। Okay, see, blaming the country, blaming the politicians, blaming the society is not going to work. It's high time we need to take care. अगर हम जब बच्चे पैदा होते ही उनका फ्यूचर सेफ्टी के लिए, आ, उनका फिफ-, आ, फ्यूचर सेफ्टी के हिसाब से उतना नन्हे सी जान को बहुत सारा अलग-अलग वैक्सीन्स दिलाते हैं, है ना, from the birth one and half month, two and half month, three and half month, हर एक मंथ में उनको वैक्सीन्स दिलाया जाता है, जिसकी वजह से बच्चों को थोड़ा बहुत तकलीफ भी होता है। तो क्या हम Vaccine नहीं दिलाते? ऐसा नहीं है ना, हम लोग फिर भी Vaccine दिलाते हैं। क्यों? क्योंकि हमें बच्चों का फ्यूचर सेफ्टी बहुत ज़रूरी है। आपका थोड़ा छोटा सा तकलीफ़ को सोच के हम लोग अगर Vaccine नहीं दिलाएंगे तो फ्यूचर में उनको कुछ भी तकलीफ़ हो गया तभी हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं, है ना। बच्चा रोता है करके अगर वो फीवर में है या उसको तकलीफ़ है तो मेडिसिन नहीं दिलाए या इंजेक्शन नहीं लगवाए तो क्या होगा, उनको और तकलीफ़ होगा। बच्चों को ये नहीं पता है कि वो अभी फ़िलहाल के लिए दर्द देगा पर फ्यूचर में हमें बहुत हेल्पफुल होगा। जस्ट लाइक द Vaccine, अभी Covid Vaccine भी सेम है। आपको थोड़ा बहुत अभी तकलीफ होगा बट ये अभी जो virus है ये हमारे साथ लाइफ टाइम चलने वाला है, है ना। ये पूरा कंप्लीटली एक ही दिन में निकल गया ऐसा हो ही नहीं सकता है। तो हमें क्या करना है, हमारा इम्यूनिटी को हमें बढ़ाना है, हमारा सेफ्टी हमें रखना है। सो प्लीज़ ट्रस्ट। और जब आप ट्रस्ट करते हो ना, ऐसा ट्रस्ट करो। मैं इसके लिए एक छोटा सा स्टोरी बताती हूँ। जब एक गांव रहता है, गांव में ना सब लोग बारिश आने के लिए प्रे करने को जाते रहते हैं, ओके, मंदिर के पास, क्योंकि बहुत साल हुआ रहता है उधर बारिश ही नहीं आता है। उनके वजह से गांव में बहुत सारा मतलब प्रॉब्लम्स हो जाता है, उनका खेती सब सूख जाता है। इसके वजह से वो लोग सोचते हैं चलो अब जाके अपना जो गांव का देवी है उससे हम लोग प्रे करते हैं, ओके, क्योंकि सबको एक ट्रस्ट रहता है ना, एक ट्रस्ट के साथ सब लोग बोलते हैं कि अगर गांव का देवी को हम खुश कर दिए, उनको प्रे कर दिए तो ज़रूर बारिश आएगा, ओके। तो जाते वक्त ना सब लोग जाते रहते हैं, तो एक बच्चा ना एक छाता लेके निकलता है, ओके, अम्ब्रेला छाता लेके निकलता है। सब लोग देखते हैं और उसमें एक जो बड़े हैं वो पूछ भी लेते हैं, अरे छाता क्यों ले रहे हो, वैसे तो बारिश तो आ ही नहीं रहा है। तब वो बच्चा बोलता है, अभी हम जा रहे हैं प्रे करने को ना बारिश के लिए, तो ऑब्वियसली अभी बारिश आ जाएगा।
समझ रहे हो? मतलब आप जब कुछ चीज़ें करना चाहते हो, जैसा अगर vaccine भी लेना चाहते हो, vaccine ले भी रहे हो, ट्रस्ट इट, पहले भरोसा रखो, हाँ ये मुझे फ़ायदा देगा। ओके, जब हम मेंटली किसी चीज़ के लिए प्रिपेयर्ड नहीं हो जाते ना, तो वो चीज़ हम चाहने के बाद भी हम लोगों को कुछ भी होता है वो नेगेटिव ही लगने लगता है। सो प्लीज़ उसके दिमाग में जो भी कन्फ्यूजन है, आप चाहे तो बात करो किसी से जो कंसल्टेड डॉक्टर से, या कोई जो vaccine लिए है उनसे, या जो vaccine लेने वाले हैं उनसे, आपका जो भी कन्फ्यूजन है आप बात करके क्लियर करो। बट हाँ, मुझे लगता है कि vaccine लेना बहुत ज़रूरी है। सो, क्योंकि हम लोगों का फ्यूचर अभी बहुत ही ज़्यादा टेंशन में है, कितने दिनों से सब कुछ बंद है, लॉकडाउन लग चुका है, बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहा है, this is the second year, कितने बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, कितने लोगों का जॉब चला चला गया है, कितने लोगों का सब दुकान बंद है तो उनका घर नहीं चल रहा है, है ना, कितना तकलीफ हो रहा है। तो हम लोग बस, और vaccine हम लोगों को फ्री में दे रहा है, सोचो, है ना। जब और फ्री का चीज़ें जब मिल जाता है ना, लोगों को उसका केयरलेस करने लगते हैं, अरे फ्री में मिल रहा है तो कुछ तकलीफ है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, राइट। हम लोगों को अपना सेफ्टी रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एंड vaccine आर सेफ. जो भी बोलते हैं ना, आप बोलने वालों के ऊपर मत जाओ। Vaccine की वजह से किसी को इतना भी तकलीफ नहीं हुआ है या कुछ ऐसा चीज़ें नहीं हुआ है कि जिसकी वजह से उनको जान पे आ जाए, वो कुछ और भी रीज़न हो सकता है। ओके, ऐसा नहीं है आप vaccine ले लिए और आप मरेंगे ही नहीं, ऐसा नहीं है। This vaccine is for your safety, right. आपका इम्यूनिटी बढ़ाने को, मरने को बहुत सारे रीजन्स है, राइट। डेथ वोंट बी, ये covid एक ही रीज़न नहीं है सब चीज़ के लिए। So please do trust, okay. और मैं आप सबसे ज़रूर ये रिक्वेस्ट करूँगी, प्लीज़, अभी ऑलरेडी 45 प्लस एज वाले को तो vaccine लग चुका है, सो जो भी vaccine लिए है फर्स्ट डोसेज या both the dosage, please do comment in the comment section कि आपका experience कैसा रहा, ओके। एंड आपको क्या लगता है कि vaccine लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, अगर लेना चाहिए तो क्यों? हाँ, अगर आपको लगता है vaccine नहीं लेना चाहिए उसका भी रीज़न बता दो, okay. Keep it in a positive way, okay. हम लोग इधर आर्ग्यू नहीं कर रहे हैं, okay. I just want your opinion. मैं अपना ओपिनियन जैसे share कर रही हूँ, जैसे आप लोग भी आप लोगों का ओपिनियन share करो। एंड जो जो भी 18 प्लस के लोग हैं, आप लोग क्या चाहते हो कि vaccine बहुत जल्दी आ जाए और बहुत जल्दी मिल जाए, एंड आप क्यों चाहते हो ऐसे, ओके। आपको भी लगता है कि vaccine लेना है एंड अभी बच्चों के लिए भी vaccine आना ज़रूरी है, वो भी अभी जल्दी से आना है। बहुत पेरेंट्स को भी ये लगता है क्योंकि बच्चों का सेफ्टी सबसे पहले रहता है। सो प्लीज़ आपका ओपिनियन को कमेंट सेक्शन में share करना बिल्कुल मत बोलो बोलो सॉरी। ज़रूर आपका कमेंट सेक्शन, मेरा कमेंट सेक्शन में आपका ओपिनियंस को share करो एंड दूसरे लोग उसको देखो, आपका ओपिनियन हम लोग एक दूसरे के साथ एक्सचेंज करेंगे तो शायद हम लोगों का कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा या कुछ गलतफहमी है जो दूर हो जाएगा।
है ना? So please do that. Please do comment in my comment section so that everybody will get to know what is your opinion. Okay, this is something we all need to understand. Trust is a big thing. Everything is going to be fine. Stay safe, stay healthy, take care of you and your family. Don't forget to like, share and subscribe. Thank you for listening.